नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम नेट के सोफ़ा कवर पर लाइनिंग यानी कि Aster लगाएंगे। हमने नेट का सोफ़ा कवर लिया है और Aster के लिए ग्रे कलर का कपड़ा ले लिया है। बिना Aster ये इस तरह लगेगा। Aster लगाने पर ये थोड़ा मोटा भी हो जाएगा और इसमें चमक भी आ जाएगी। अब हम नीचे रखकर इसको ऊपर से नेट वाला फैब्रिक रखकर दिखाते हैं। Aster के कई तरह के कपड़े आते हैं। हमने कॉटन का बारीक वाला कपड़ा लिया है। इस तरह से रखकर ये इस तरह से लगेगा। अगर हम Aster को हटा देंगे तो ये इस तरह से दिखाई देगा। इसमें शाइनिंग लाने के लिए हम इसके नीचे Aster लगाएंगे और मजबूती के लिए भी Aster का लगना ज़रूरी है। अब हम बेड पर इनको बिछा लेंगे क्योंकि ये बड़े हैं, इसीलिए ये मेज़ पर नहीं आएंगे। हम इनको बेड पर बिछाकर इनका कटिंग करेंगे। पहले हम छोटे कुर्सी वाला कटिंग करेंगे, उसके बाद हम थ्री सीट वाले का करेंगे। नीचे इस कपड़े को फैलाएंगे, ऊपर से इसको हम रख कर आपको दिखा रहे हैं। इसमें चमक आ जाएगी। इस तरह से ये और भी खूबसूरत लगेगा। हमने नीचे Aster वाला कपड़ा बिछा लिया है, ऊपर से हमने नेट वाला फैब्रिक ले लिया है। अब हम इसके चारों तरफ पिन लगा देंगे। इसको सेव करने के लिए हम इसमें पिन लगाएंगे ताकि ये इधर उधर न हो और इसमें न कोई सलवट पड़े, इसीलिए हम इसके चारों तरफ पिन लगाएंगे। पिन लगाने के बाद हम नीचे वाले कपड़े को काट लेंगे। इसी के बराबर हम कपड़ा काटेंगे। आधा आधा इंच हम चारों तरफ ज़्यादा काटेंगे क्योंकि हमें उसको मोड़कर ऊपर से इसको रखना है, जिससे और ज़्यादा सफाई आ जाएगी। इस तरह से हमने पिन लगा ली है। सभी पिन को लगा लें अच्छी तरह से, फिर इसका कटिंग करें। कपड़े को हम पिन से अच्छी तरह से सेट कर सकते हैं। इस तरह से हमने इसको सेट किया है। ये कवर देखने में बहुत ही सुंदर लगेंगे। एकदम लाइट कलर है, ज़्यादा डार्क नहीं है। इस तरह से हमने इसमें पिन लगा लिए हैं। उस साइड में भी हम पिन को लगा लेंगे। एक साइड बच गई है, इसमें भी हम अच्छे से पिन लगाएंगे।
आप इसको बिना लाइनिंग के भी बिछा सकते हैं, लेकिन ये सिकुड़ कर नीचे गिर जाएगा, इसीलिए इसे हम मोटा करने के लिए इस पर लाइनिंग यानी कि Aster लगा रहे हैं। अब हम इसका नीचे वाले कपड़े का कटिंग करेंगे। कटिंग आधा आधा इंच छोड़कर ही करें, क्योंकि वो मोड़ने में काम आएगा। इस तरह से हम इसका कटिंग कर लेंगे। कटिंग करके हम सभी को इसी तरह से रख लेंगे। पूरी नाप का कटिंग करें, आधा आधा इंच छोड़ कर करें। हमने इसका कटिंग कर लिया है। कटिंग होने पर ये इस तरह से लगेगा और पिन लगाने से एकदम सेफ हो गया है इस तरह से। और जो हमने आधा आधा इंच छोड़ा था उसको हम इस तरह से मोड़ेंगे। अंदर की तरफ थोड़ा थोड़ा मोड़ ले और ऐसे रखकर इस पर सिलाई कर ले। सिलाई सफाई से करें जिससे देखने में अच्छा लगे। अब हम मशीन लेकर इसकी सिलाई करेंगे। ये देखने में और उस पर कवर करने में बहुत ही अच्छा लगेगा। इस तरह से हम थोड़ा थोड़ा मोड़ कर ऐसे और इसको रख कर सिलाई कर लेंगे। चारों तरफ हम सिलाई करेंगे। ऊपर की तरफ किनारी है इसलिए वहाँ से हम नहीं मोड़ेंगे। तीन तरफ से हम मोड़कर इसको तैयार करेंगे। अब इस तरह से हम इस पर सिलाई करेंगे। एकदम किनारे पर सफाई से ऊपर की साइड से सिलाई करें। पिन से हमने इसको सेव कर लिया है। अब हम सिलाई करेंगे। सभी पर हम इसी तरह से सिलाई कर लेंगे। एक पर हम आपको करके दिखा रहे हैं, बाकी पर हम करके आपको फिर सोफा पर सेट करके दिखाएंगे। इस तरह से हमने इस पे सिलाई कर ली है। अभी हमने इस पे शुरुआत करी है। तीन तरफ हम मोड़ेंगे, एक तरफ हम किनारी है, इसी तरह से सिलाई कर लेंगे। थोड़ी सी मेहनत से हम अच्छी चीज़ बनाकर तैयार कर लेंगे और ये देखने में भी बहुत अच्छा लगेगा और ये अच्छी तरह से सफाई से इसको हम सील लेंगे। हमारा टाइम भी बच जाएगा और पैसा भी ज़्यादा नहीं लगेगा। इसीलिए हम घर पर इसकी सिलाई करें।
इस तरह से सिलाई करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। अगर आपको ये पसंद आए आप लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। सिलाई को एकदम अच्छे तरीके से करें। हमने इसके चारों तरफ सिलाई कर ली है, थोड़ा सा हिस्सा बचा है, इस पर भी हम अच्छी तरह से कर लेंगे। किनारों पर हम इस गोलाई से मोड़ते हुए सिलाई करेंगे। अब इस पर सिलाई हो चुकी है, हम धागे को काट देंगे। सिलाई करने के बाद ये कुछ इस तरह से लगेगा। एक पीस बनकर तैयार हो गया है। सभी पीस को हम इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। पहले सभी का हमने कटिंग कर लिया है। अब हम पिन लगा के सभी को इस तरह से सील लेंगे। ये बिल्कुल तैयार हो गया है। अब सभी को हमने तैयार कर लिया है, चार छोटे पीस और दो बड़े पीस। अब हम इनको सोफ़ा पर कवर करके आपको दिखाते हैं। इस तरह से सभी कवर बनकर तैयार हो गए हैं। अब हम चलते हैं इसको सोफ़ा पर कवर करेंगे। आप किसी भी चीज़ में लाइनिंग लगाएं या Aster लगाएं तो वो सब इसी तरह से लगता है। अब हम इसको लेकर चलते हैं और आपको दिखाएंगे कि ये सोफ़ा पर किस तरह से लगेगा। इस तरह से करके हम अपने घर को और भी सुंदर बना सकते हैं और छोटी-छोटे DIY बनाकर उनको हम अच्छी तरह से घर में सजा सकते हैं। ये Aster लगने के बाद कुछ इस तरह से लगेंगे। सभी पीस को हमने अच्छी तरह से तैयार कर लिया है और अब हम इनको अच्छी तरह से सोफ़ा पर कवर कर लेंगे। इस तरह से हमने लाइनिंग लगाई है, ऊपर से ये इस तरह लगेंगे, पीछे से ये एकदम ग्रे कलर के लगेंगे। अब हम चलते हैं, अब सोफ़ा पर इनको कवर कर लें। कवर करके हम आपको दिखाते हैं। इस तरह से हमने इसको सोफ़ा पर कवर कर लिया है। ये कुछ इस तरह से लगेगा और इसमें लाइनिंग लगने के बाद चमक भी आ गई है। आप अपने घर को इसी तरह से सजाकर तैयार कर सकते हैं। बेड शीट पर भी इसी तरह लगेगा और किसी दुपट्टे, ब्लाउज या कुर्ती पर आपको लाइनिंग लगानी हो, पहले उसको काट के सेट कर लें और फिर उस पर सिलाई करें।
हमारा एक सुंदर सा कवर बनकर तैयार हो गया है और ये सोफा पर लगकर बहुत ही अच्छा लग रहा है। इस तरह से ये लगेगा। मेज को भी हमने कवर कर लिया है। दूर से इस तरह लगेगा और नज़दीक से इस तरह लगेगा। सोफा का कवर बनकर तैयार हो गया है।